हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Exampur के ट्रिक्स एंड कॉन्सेप्ट्स के सेक्शन में। एंड this is Yogesh, और आज एक बार फिर से हम आपसे मुलाकात कर चुके हैं एक फ्रेश न्यू ट्रिक के साथ, जिसमें आज हम बात करेंगे फ्रिक्शन यानी कि घर्षण के साथ। और बेसिकली अगर हम फ्रिक्शन के बारे में बात करें तो आप सभी ये बात बखूबी जानते हैं कि अगर कोई भी वस्तु चल रही है यानी कि मोशन में है और उस पर हमें स्टॉप लगाना है तो उसके लिए घर्षण का बल नेचुरली काम करता है। एक बड़े से प्लेग्राउंड में बॉल को किक कर दीजिए, थोड़ी सी देर के बाद देखेंगे आप कि बॉल अपने आप रुक जाती है। वो जो अपने आप रुकने वाला बल उस वस्तु पर लगा या उस गेंद पर लगा, वो जो फोर्स होता है उसी को हम क्या कहते हैं, फ्रिक्शन का फोर्स। तो सिंपल सी बात है, आपसे पूछ लिया जाए कि फ्रिक्शन का फोर्स क्या होता है तो मान के चलते हैं कि ये आपके पास है एक बॉल और ये इस तरह से मोशन में है। ये क्या है, बॉल, और ये क्या कर रही है, इस तरह से गति कर रही है यानी कि मोशन कर रही है। आप सब ये बात बखूबी जानते हैं कि अगर ये इसका मोशन है तो इसके विपरीत दिशा में, इसके विपरीत दिशा में जो बल लगेगा उसी को हम क्या कहते हैं, घर्षण का बल। उसी को हम क्या कहते हैं, घर्षण का बल। तो आपसे पूछ लिया जाए कि फ्रिक्शन फोर्स क्या होता है तो सिंपल सी बात है, घर्षण का बल वो बल होता है जो किसी भी वस्तु की गति का क्या करता है, विरोध करता है। तो पहली खास बात जो कि आपको फ्रिक्शन से पता होनी चाहिए कि फ्रिक्शनल फोर्स क्या होता है, तो याद रखिएगा ये वो फोर्स है which opposes the motion of the object. It is the force which opposes the motion of the object. यह वह बल है जो वस्तु की गति का विरोध करता है। याद रखिएगा, बल जो वस्तु की गति का विरोध करता है। सिंपल सी बात करेंगे कि अगर वस्तु चल रही है और उसकी गति का विरोध हो रहा है, यानी कि जो उसके अपोजिंग काम कर रहा है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, घर्षण कहते हैं। आप सभी ये बात बखूबी जानते हैं कि घर्षण हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर फ्रिक्शन ना हो, हम लिखना शुरू करें हम लिखते ही चले जाएं, हम चलना शुरू करें हम चलते ही चले जाएं, और हमेशा के लिए हम जंप करें हमेशा के लिए ऊपर ही चले जाएं, नीचे ही ना आए। तो फ्रिक्शन बहुत जरूरी है और कहीं ना कहीं नुकसानदायक भी है, क्योंकि जब मशीनों के पास आप आपस में रगड़ने लगते हैं तो आपको पता है उनमें घर्षण होती है। घर्षण की वजह से जो हमारी यूजफुल एनर्जी होती है वो वेस्ट हो जाती है। इस फ्रिक्शनल फोर्स को अच्छे से समझने के लिए हमें यह बात पता होनी चाहिए कि फ्रिक्शनल फोर्स के अलग-अलग टाइप्स होते हैं। यानी कि अगर हम बात करें घर्षण के बल के बारे में तो आपको यह पता होना चाहिए कि फ्रिक्शनल फोर्स के कुछ टाइप्स होते हैं। वो टाइप्स कौन-कौन से हैं, तो आपको पता होना चाहिए घर्षण बल के प्रकार। तो बात करेंगे टाइप्स ऑफ फ्रिक्शनल फोर्स के बारे में, यानी कि घर्षण बल के कौन-कौन से प्रकार हो सकते हैं। किसके बारे में बात कर रहे हैं हम? बात कर रहे हैं घर्षण बल के प्रकार के बारे में, यानी कि टाइप्स ऑफ फ्रिक्शनल फोर्स के बारे में। ठीक है, चलेगा। डिस्कस करते हैं कि कितने टाइप के फ्रिक्शनल फोर्स होते हैं। तो याद रखिएगा दो तरह के फ्रिक्शनल फोर्स होते हैं। One is static friction क्या कह रहे हैं? स्टैटिक फ्रिक्शनल फोर्स, यानी कि हम बात कर रहे हैं स्थित घर्षण। किसके बारे में बात कर रहे हैं? स्थित घर्षण के बारे में। और दूसरा होता है डायनामिक या फिर आप कह सकते हैं काइनेटिक फ्रिक्शन। दूसरा कौन सा होता है? काइनेटिक या फिर डायनामिक फ्रिक्शन। तो सिंपल सी बात करेंगे, स्थित घर्षण और गतिज घर्षण। तो याद रखिएगा दो तरह के घर्षण होते हैं, वन is स्थित घर्षण, अनदर वन is गतिज घर्षण। ठीक है, और याद रखिएगा अगर हम बात करते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन की तो नाम से क्लियर है, ये घर्षण तब लगता है जब वस्तु किसमें होता है, याद रखिएगा विराम की अवस्था में होता है। किसमें होता है? विराम की अवस्था में होता है। हम मान के चल रहे हैं कि हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है, मान के चलते कि हमारे पास एक बुक है और ये टेबल पर रखी हुई है। तो याद रखिएगा अगर एक वस्तु विराम की अवस्था में है और उस पर बल लग रहा है तो याद रखिएगा उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन। अगर हम काइनेटिक या डायनामिक फ्रिक्शन के बारे में बात करें तो सिंपल सी बात याद रखिएगा, जब भी कोई वस्तु गति में होती है यानी कि मोशन में होती है तो उस पे जो फोर्स लगता है उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं काइनेटिक या फिर आप कह लीजिए डायनामिक फ्रिक्शन। और ये फिर से दो तरह के होते हैं। पहला आता है आपका स्लाइडिंग फ्रिक्शन, बात कर रहे हैं किसके बारे में, सर्पीय घर्षण के बारे में। और दूसरा कौन सा आ जाता है, याद रखिएगा रोलिंग फ्रिक्शन। दोनों ही फ्रिक्शनल फोर्स आपस में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। बात करें अगर सर्पीय घर्षण की तो नाम से ही क्लियर है, जब एक वस्तु दूसरी वस्तु के ऊपर क्या करती है, स्लाइड करती है, रेंगती है। जैसे ये वस्तु है और ये क्या कर रही है, इस पर स्लाइड कर रही है। तो जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर क्या करती है, स्लाइड करती है, रेंगती है, तब जो आपका फ्रिक्शनल फोर्स महसूस होता है, याद रखिएगा उसे कहते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन। लेकिन जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर क्या करती है, रोल करती है, एक सरफेस पर क्या करती है, रोल करती है, तो उसी को हम क्या कह देते हैं, रोलिंग फ्रिक्शन। उसी को हम क्या कह देते हैं, रोलिंग फ्रिक्शन। तो इतनी सी बात याद रखिएगा कि दो तरह के घर्षण आपके काइनेटिक फ्रिक्शन का एक हिस्सा बनते हैं। सबसे पहले कौन सा बनता है, स्लाइडिंग फ्रिक्शन, यानी कि जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर क्या करे, स्लाइड करे, रेंगे, उसे हम कहते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन। बट जब एक वस्तु एक सरफेस के ऊपर क्या करती है, रोल करती है, जैसे जब गाड़ियां चलती हैं तो ऑटोमोबाइल के जो टायर्स होते हैं उनकी मूवमेंट के बारे में अगर हम बात करें तो वो किस तरह की होती है, याद रखिएगा वो रोलिंग फ्रिक्शन होती है। एग्जाम में क्वेश्चन बस इतना सा पूछा जाता है कि अगर आपको तीन तरह के फ्रिक्शन दे दिए जाएं, यानी कि अगर आपको कहा जाए कि आपके पास तीन तरह के फ्रिक्शन है और ये जो तीन तरह के फ्रिक्शन है वो है स्टैटिक फ्रिक्शन यानी कि स्थित घर्षण, स्लाइडिंग फ्रिक्शन यानी कि सर्पीय घर्षण, और तीसरा दे दिया जाए रोलिंग फ्रिक्शन। आपसे कहा जाएगा कि तीनों को घटते हुए क्रम में बदलिए, इस तरह से दे दिया जाएगा और आपको कहा जाएगा कि तीनों को घटते हुए क्रम में बदलिए। तो इतनी सी बात याद रखिएगा, एक बात जो आपको एग्जाम में बखूबी यहां से पूछी जाती है और आपको ध्यान में रखनी है कि अगर इन तीन तरह के फ्रिक्शन को आपको कहा जाए अरेंज करो तो सबसे ज्यादा आएगा स्टैटिक फ्रिक्शन, यानी कि जब वस्तु विराम की अवस्था में होती है तो सबसे ज्यादा घर्षण लगता है। इसके बाद आएगा स्लाइडिंग फ्रिक्शन, यानी कि जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर क्या करती है, रेंगती है, स्लाइड करती है। और लास्ट में क्या आ जाएगा, रोलिंग फ्रिक्शन। बस इतनी सी बात को अपने ब्रेन में बिठा लीजिएगा, ये छोटी सी ट्रिक आपके बहुत काम आएगी और आपके एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस को जरूर अच्छे से अटेम्प्ट कर देगी। इसी तरह से पढ़ते रहेगा। All the very best. This is Yogesh signing off. Bye bye. Take a very good care of yourself and yeah, don't forget to convert your worry time into study time. Bye bye.